नमस्कार दोस्तों, stock market studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ। तो इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि इस वीडियो के अंदर सिर्फ कंपनी का अपडेट ही नहीं, कंपनी के टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के बारे में भी चर्चा करूंगा, जिस पैटर्न्स को यूज़ करके मैं खुद काम करता हूँ। तो सबसे पहले मैं इस सेक्टर के फर्स्ट कंपनी के बारे में चर्चा करूँ, जिसका नाम है OLECTRA GREENTECH। देखिए, OLECTRA GREENTECH बेसिकली एक बस मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। देखिए, कंपनी दो अलग-अलग कैटेगरीज प्रोजेक्ट के ऊपर काम करता है, एक इलेक्ट्रिक बसेस के ऊपर और दूसरा इंसुलेटर के ऊपर। तो इलेक्ट्रिक बसेस और इंसुलेटर बनाने का काम कंपनी करते हैं। तो इंसुलेटर का जो बिजनेस है वो बहुत कम कंपनी के ऊपर देखने को मिलता है। जैसे आप देख सकते हैं, जो पॉलीमर इंसुलेटर है वो उसके ऊपर साढ़े बारह परसेंट सेगमेंट के ऊपर काम करता है और इलेक्ट्रिक बसेस के ऊपर 87.5% के आसपास काम कर रहा है। अभी देखिए, इलेक्ट्रिक बसेस के साथ साथ इलेक्ट्रिक ट्रक्स भी कंपनी बनाना स्टार्ट कर चुके हैं और कंपनी एक, एक बहुत बड़ा अपडेट दिया, जिस अपडेट के चलते कंपनी के ऊपर एक अच्छा खासा धमाका स्टार्ट हो चुके हैं। कंपनी मैन्युफैक्चरिंग जो यूनिट है हैदराबाद में स्टार्ट करने वाले थे, वो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट स्टार्ट हो चुके हैं। और दूसरी बात, कंपनी के पास सबसे बड़ी बात क्या है, कंपनी के पास सबसे बड़ी बात है company deliver 1695 electric buses and 51 जो टेप, जो टेपर्स है टिल मार्च 31 2024। और कंपनी ये भी बता रहे हैं कि कंपनी का जो world largest e bus order है 5150 बसेस का ऑर्डर कंपनी को मिला M S, M S R T C से। तो M S R T C से कंपनी को 5150 बसेस का ऑर्डर मिला और कंपनी रिसीव कर चुके थ्री हज़ार मतलब तीन हज़ार इलेक्ट्रिक बसेस का ऑर्डर फ्रॉम मतलब बी ई एस टी मुंबई। तो बी ई एस टी का जो बस चलते हैं मुंबई में, उसका टोटली इलेक्ट्रिक बसेस का ऑर्डर 3000 से भी ज़्यादा इस कंपनी को मिला है। और एक बिग डील कंपनी साइन किया है, आप देख सकते हैं एक्सटेंडेड जो कॉरपोरेशन है, ए, मतलब एग्रीमेंट किया गया है with B Y D till December 2030 तक। तो 2030 तक बी, बी वाई डी के साथ एक बिग डील किया। अभी बी वाई डी है क्या? अभी बी वाई डी बता दूं, चाइना के सबसे बड़े इलेक्ट्रिक कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। तो बी वाई डी के साथ डील किया है, मतलब एक अच्छा खासा ग्रोथ करने का कंपनी कोशिश करेंगे। Olectra buses has covered, cover over twenty, twenty crore kilometres across India. तो कंपनी जिस तरीके से खुद को बिजनेस को एक्सटेंड कर रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से इलेक्ट्रिक बसेस का ऑर्डर है। और टोटल यहाँ पे ये भी बताया जाए net order book of electric buses 10,969 numbers, मतलब एक बहुत बड़ा ऑर्डर कंपनी को मिला है। और शायद, शायद इसीलिए कंपनी क्या कर रहा है, खुद के ऑर्डर को आ, मतलब फुलफिल करने के लिए कंपनी कर्जा उठा चुके हैं। अभी देखिए लास्ट टू क्वार्टर्स में कंपनी अच्छा खासा कर्जा उठा, 134 करोड़, 121 करोड़, मतलब बेस्ट तरीके से यहाँ पे कर्जा कंपनी उठा चुके हैं। अभी कंपनी के ऊपर रिजर्व के बारे में बात करें तो कंपनी के रिजर्व भी आप देखेंगे तो बेसिकली 880 करोड़ के आसपास कंपनी के पास रिजर्व है। और कंपनी के सी डब्ल्यू I P के बारे में बात करूँ तो 72 करोड़ के आसपास कंपनी का सी डब्ल्यू I P देखने को मिला है। तो मुझे लगता है बेस्ट तरीके से कंपनी का यहाँ पे जो रिजर्व है और कंपनी के ऊपर बिजनेस के ऊपर इन्वेस्टमेंट जो है वो अच्छा खासा किया जा रहा है और यही कारण के वजह से कंपनी की एक पॉजिटिव थिंकिंग देखने को मिला है। अभी एज ए इन्वेस्टर वो क्या कर रहे हैं वो देख लीजिए। एज ए इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो देखिए प्रोमोटर के पास पहले पचास परसेंट का होल्डिंग था, आज भी पचास परसेंट का होल्डिंग है। और एफ एस के पास देखिए जो होल्डिंग पहले दस दस परसेंट था, आज वो साढ़े आठ परसेंट हो चुके हैं। अगर म्यूचुअल फंड ने कुछ अलग किया, जिसके पास एकदम जीरो होल्डिंग था वो बढ़ाकर आज होल्डिंग को पॉइंट वन वन परसेंट के आसपास लेके गए। तो आप कहेंगे सर पॉइंट वन वन परसेंट का होल्डिंग एक इसमें क्या होगा? देखिए इसमें कुछ नहीं होगा, एक एक पॉजिटिव थिंकिंग मिलेगा कि हाँ इंस्टीट्यूशन भी स्टार्ट कर चुके हैं इस कंपनी के ऊपर भरोसा करना। तो बाकी इस कंपनी के ऊपर आपकी क्या राय है जरूर कमेंट्स करना, क्योंकि बेसिकली इस कंपनी का जो टेक्निकली चार्ट पैटर्न है मुझे दो तरीके से स्ट्रेटजीज मिला। पहले तो एक कप विद हंड्रेड पैटर्न्स मिला था, उसका टारगेट फाइनली यहाँ पे मिल चुके हैं। और दूसरी बात यहाँ पे देखिए एक रेंज स्टेट बना है, जो रेंज स्टेट कुछ इस तरीके से एक रेंज बना बाइंग कैंडल का, तो जब भी इस नीचे लेवल को टच करेंगे तब एंट्री बनेगा और इस हायर लेवल तक इसका टारगेट रहेगा। मगर हुआ कुछ उल्टा, यहाँ पे एक रेंज क्रिएट हुआ था, यहाँ पे एक आ, देखा जाए तो एक स्ट्रांगली रेजिस्टेंस कंपनी को मिला था, फाइनली इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, उसके बाद ऊपर जाने का कोशिश कर रहे हैं और फाइनली इस लेवल तक जाकर मुझे लगता है टारगेट को अचीव वो कर पाएंगे। तो बेसिकली शानदार तरीके से यहाँ पे टारगेट अचीव होने का चांसेस है और मुझे लगता है एक शानदार तरीके से टारगेट को भी वो अचीव करेंगे। और अब अभी इस सिचुएशन के हिसाब से बात करें तो कंपनी के ऊपर बेस्ट तरीके से यहाँ पे आगे बढ़ने का दम है। तो बाकी नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करें, उसका नाम है महानगर गैस लिमिटेड। तो बेसिकली महानगर गैस लिमिटेड जिसको हम लोग एमजीएन नाम से जानते हैं, करीबन बारह हज़ार सात सौ सत्तर करोड़ के आसपास तो कंपनी का टोटल मार्केट कैप है। और कंपनी के पी रेशियो जो है वो नाइन पॉइंट नाइन वन पर, मतलब नाइन पॉइंट नाइन वन परसेंट के आसपास है। तो कंपनी के इंडस्ट्रीज पी रेशियो से कंपनी के पी रेशियो बहुत सस्ता है, मतलब एक वैल्यूएशन वाइज कंपनी बहुत सस्ते है। R O C R O E company का बेस्ट देखने को मिला। तो एमजीएल के कुछ खासियत पॉइंट है, कंपनी छोटा होने के बाद भी कंपनी खुद के प्रॉफिट को कंटिन्यूसली मेंटेन करता है और कंपनी का डेप्थ ऑफ इक्विटी भी एकदम ना के बराबर है। तो कंपनी के जितना मार्केट कैप है उसी तरीके से कंपनी का अच्छा खासा प्रॉफिट भी जनरेट हो रहा है। अभी कंपनी के ऊपर जो क्वार्टरली रिजल्ट है, इस बार कंपनी का रिजल्ट किस तरीके से है आप देख सकते हैं। रिजल्ट थोड़ा सा खराब आने का चांसेस है, उसके पीछे एक रीजन भी है, वो मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले देखिए सोलह सौ करोड़ से पंद्रह सौ करोड़ के आसपास कंपनी का सेल्स देखने को मिले। एक्सपेंस कंपनी मिटाने के बाद कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो बहुत हद तक यहाँ पे कम हो चुके हैं, क्योंकि ईयर ऑफ ईयर बेसिस में भी कंपनी का नेट प्रॉफिट कम हुआ और क्वार्टर ऑफ क्वार्टर बेसिस में भी कंपनी का नेट प्रॉफिट कम हो चुके हैं। और यही कारण के वजह से कंपनी के ऊपर एक प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिले। तो मैं जरूर कहूँगा इस कंपनी के ऊपर एक चीज़ को आपको हमेशा याद रखना है, ये कंपनी के ऊपर जब भी आप काम करने के लिए जाए तो सारे चीज़ों को आपको जरूर और स्टडी करना होगा, सारी चीज़ों को आपको जरूर देखना होगा। तो बेसिकली कंपनी के ऊपर ये जो सेलिंग का प्रेशर है इसके पीछे रीज़न कौन सा है? देखिए, दिल्ली गवर्नमेंट ने एक अनाउंसमेंट किया था, एक अनाउंसमेंट किया गया था किस, किसके माध्यम से बोला गया कि जब भी आ, मतलब मार्केट में अभी जो सीएनजी गाड़ियाँ चल रहा है उस सीएनजी गाड़ी को वो बंद करेंगे, उसके अगेंस्ट में ईवीज गाड़ी मार्केट में लॉन्च करेंगे। तो ये एक बहुत बड़ा डिसीजन है, जिस डिसीजन के चलते हुए इतने सारे सीएनजी गैस बनाने वाला कंपनी है उसको बहुत बड़ा झटका लगा। उनमें से एमजीएल भी एक कंपनी है जो सीएनजी मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। तो यही कारण की वजह से कंपनी का सेल्स लगातार कुछ आ, कुछ क्वार्टर्स में प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिले और शेयर में भी कुछ खास परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिला। अभी कंपनी के ऊपर जो बैलेंस शीट है उसके बारे में चर्चा करूँ तो एक चीज़ को आपको नोटिस करना होगा, कंपनी का जो रिजर्व है वो बहुत शानदार ग्रोथ हुआ, अच्छा खासा ग्रोथ हुआ, 1000 करोड़ से 5000 करोड़ तक गया। और कंपनी के जो बोरिंग है वो 10 करोड़ से एक सौ उनचालीस करोड़ के आसपास गया। मतलब बेस्ट तरीके से कंपनी का एक प्रॉफिट यहाँ पे मतलब बोरिंग्स यहाँ पे देखने को मिले हैं। और सी डब्ल्यू I P के बारे में बात करें तो कंपनी का 300 करोड़ से 775 करोड़ के आसपास देखने को मिले हैं। मतलब बेस्ट तरीके से यहाँ पे कंपनी का आ, मतलब प्रॉफिट ऑन ग्रोथ देखने को मिला है। अभी कंपनी के ऊपर एज ए इन्वेस्टर प्रमोटर से लेकर F S D S public हर किसी के पास अच्छा खासा होल्डिंग्स आपको दिखेगा। और इस होल्डिंग के बारे में मैं एक चीज़ को आपको नोटिस कराऊंगा कि प्रमोटर ने को-, कोई भी माल नहीं बेचा और एफ एस ने भी उल्टा आ, माल को खरीदारी की है और जहाँ पे 25% होल्डिंग था वो 30% हो चुके हैं। और एफ एस म्यूचुअल फंड के पास जो 1% तक होल्डिंग हो गया था आज वो 5% के आसपास हो चुके हैं। तो इसका मतलब आप एक चीज़ को समझिए कि कंपनी के ऊपर जो नेगेटिव सेंटिमेंट क्रिएट किया गया शेयर को गिराने के लिए, उसका अपॉर्चुनिटी इंस्टीट्यूशन उठा रहा है। मैं इसलिए बार बार बोलता हूँ कि वॉरेन बफेट जी की एक बात को आपको हमेशा याद रखना है कि अच्छी कंपनी अगर आपको सस्ते में मिले तो उससे आपको अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए। इसका मतलब ये नहीं कि ब्लाइंडली किसी भी कंपनी के ऊपर निवेश कर लेंगे, उस कंपनी के बिजनेस को, बिजनेस के बारे में सोचिए, उसके बाद काम करिए। तो रही बात टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स का, तो आप देखेंगे तो कंपनी कंटिन्यूसली जर्नी करके एक बहुत शानदार तेज जर्नी यहाँ पे कंपनी के ऊपर देखने को मिला। और कोई भी कंपनी के ऊपर इतना तेजी से कोई जर्नी हुआ तो कभी ना कभी वो क्रैश होंगे। और यहाँ पे जो बिग क्रैश हुआ था वही रीज़न था, वही रिजल्ट के आ, मतलब वही कारण था दिल्ली के गवर्नमेंट का अनाउंसमेंट। और उसके बाद देखिए कंपनी धीरे धीरे करके कोशिश कर रहे है ऊपर जाने का। तो जब तक कोई भी पैटर्न्स ना बने तब तक इस कंपनी के ऊपर कोई ट्रेड नहीं लूंगा, क्योंकि यहाँ पे एक पैटर्न्स मुझे देखने को मिला है। यहाँ पे एक पैटर्न्स बनने के चांसेस है। शोल्डर दो बार बना, एक बार बिग हेड, हेड बने, उसके बाद शोल्डर बने, तो मैं यहाँ पे एक एंट्री जरूर लेने वाला हूँ। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है आरती ड्रग्स। देखिए बेसिकली AARTI DRUGS के बारे में बात करूँ तो कंपनी एक केमिकल सेक्टर से बिलोंग करते हैं और केमिकल के साथ साथ कंपनी एपीआई के ऊपर भी काम कर रहा है। आर्टिकल सॉरी देखा जाए तो कंपनी एपीआई के जो काम कर रहा है एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट प्रोडक्ट के ऊपर। तो इस सारे प्रोडक्ट्स के ऊपर काम करने के बाद कंपनी के जो जो लोग सोच रहे थे कि कंपनी का रिजल्ट खराब आएगा, मगर इस बार कंपनी का रिजल्ट अच्छा आया। कितना अच्छा है आपको दिखा देता हूँ। कंपनी के क्वार्टर रिजल्ट देखेंगे तो बेसिकली कंपनी के ईयर ऑफ ईयर बेसिस में सेल्स कम हुआ, मगर क्वार्टर बेसिस में कंपनी का सेल्स पॉजिटिव में आया और एक्सपेंस को कंपनी कंट्रोल में रखे, जिसके चलते कंपनी का नेट प्रॉफिट इस बार 56 करोड़ से 47 करोड़ बना और पिछले बार 37 करोड़ बना था। मतलब कंपनी यहाँ पे बेस्ट तरीके से प्रॉफिटेबिलिटी को मेंटेन किया। तो मुझे लगता है बेस्ट तरीके से सिचुएशन यहाँ पे आ, देखने को मिला, बेस्ट तरीके से यहाँ पे जर्नी यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो अभी नेट प्रॉफिट के बारे में एक चीज़ को आपको और भी बताऊंगा कि कंपनी के ऊपर जो ग्रोथ है उस ग्रोथ के बारे में बात करूँ तो कंपनी के ऊपर एक अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिलने का चांसेस है। तो ज़रूर मैं कहूँगा यहाँ पे कंपनी जिस सिचुएशन में है वो सिचुएशन कंपनी के ख़राब इसलिए हुआ क्योंकि कंपनी स्पेशलिटी केमिकल्स के ऊपर भी काम करते हैं। जो केमिकल इन मार्केट में डिमांड बहुत कम है उस केमिकल के ऊपर काम कर रहे हैं तो वहाँ पे एक प्रेशराइज तो बनता हुआ देखने को मिलेगा। तो बाकी इस कंपनी के ऊपर, इस AARTI DRUGS के ऊपर एक ही बात कहूँगा कि इस कंपनी के ऊपर जो सिचुएशन बना इन्वेस्टर के हिसाब से, जहाँ पे प्रोमोटर के पास 57% होल्डिंग है और एफएस के पास जो म्यूचुअल फंड के पास जो होल्डिंग है वो 5% के आसपास है और एफएस के पास जो होल्डिंग है वो 2.5% के आसपास है। मतलब इंस्टीट्यूशन इस कंपनी के ऊपर ट्रस्ट करना चा, कर, चालू कर चुके हैं और इंस्टीट्यूशन इस कंपनी के ऊपर माल उठाना शुरू कर चुके हैं। तो माल को कहाँ पे उठाया जा रहा है आप ध्यान से देखना कि कंपनी इसके ऊपर जब जब वो नीचे आए, देखिए इस लेवल से जब गिरावट हुआ तो आपको वॉल्यूम आपको देखने को नहीं मिलेगा। फाइनली जब भी इस नीचे लेवल में आए तब आप देख सकते हैं किस तरीके से वॉल्यूम हुआ, किस तरीके से हाई वॉल्यूम के साथ वो ऊपर गए। और फिर से देखिए कंपनी नीचे आ रहा है तो जब जब नीचे आ रहा है तब तब देखिए यहाँ पे नीचे आया, फिर से देखिए वॉल्यूम करके वो ऊपर पुश किया। तो इसका मतलब कंपनी एक रेंज के हिसाब से जो आगे बढ़ रहा है, जिस तरीके से आगे बढ़ रहा है कंपनी, वो एक लंबा जर्नी करने का चांसेस रखेंगे। तो कंपनी के ऊपर एक शोल्डर बना, एक बिग हेड बना, उसके बाद एक शोल्डर बनने की इंतजार कर रहा हूँ। अगर यहाँ पे शोल्डर कंप्लीट हुआ तो एक बिग पॉजिटिव रिजल्ट यहाँ पे देखने को मिल सकता है। बाकी आपके क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करना और वीडियो में जानकारी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना। तो नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है जेएम बोरेस लिमिटेड। तो जेएम बोरेस लिमिटेड बेसिकली एक छोटा सा कंपनी है, 1400 करोड़ का कंपनी है और इस कंपनी के ऊपर गुड अपडेट यही है कि कंपनी के ऊपर जो, जो बेसिकली जो एक एक्स्ट्रा गुड अपडेट है वो मैं आपको बता दूं। कंपनी अभी तक BONUS का जो अनाउंसमेंट किया था वन इस टू फोर रेशियो का, वो देखिए फाइनली आपको पिछले दिनों में मिल चुके हैं। तो चार शेयर के बदले आपको एक शेयर कंपनी एक्स्ट्रा बेनिफिट यहाँ पे कंपनी आपको यहाँ पे देने वाला है। तो I hope video में जानकारी आपको आ, अच्छा मिला होगा। अगर मिला है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।